Hello friends, क्या आपको the Hindu newspaper पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, या फिर आप कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जहां इंग्लिश पूछा जाता हो, जहां एंटोसाइनो पूछा जाता हो, क्या आपको उसमें प्रॉब्लम होती है, या फिर आप किसी बर्निंग इशू पे या किसी करंट अफेयर पे या किसी करंट मुद्दे पर अपना समझ विकसित करना चाहते हैं, तो फ्रेंड आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। यहाँ आपको मैं the Hindu editorial के माध्यम से आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जो कि आपके, आपका इंटरेस्ट the Hindu में लाना या फिर एंटोसाइनो इडियम्स फ्रेजेस इत्यादि आपको का बढ़ाना, यहाँ सब कुछ आपको मिल सकता है। फ्रेंड आज स्टार्ट करते हैं। आज का editorial है the America's Asia policy. यहाँ ये जो editorial है ये अमेरिका और अफगानिस्तान ये दोनों देश के बीच में जो अभी हाल फिलहाल हमने देखा जो अमेरिका का जो विथड्रॉल है, जितना भी ट्रूप्स, जितने भी वहाँ के सैनिक हैं अमेरिका ने वहाँ से वहाँ को वहाँ से ले गया, राइट। तो इस पर बेस्ड ये आर्टिकल है, अमेरिकाज एपोस्ट्रोफी एस है एशियाज पॉलिसी, अमेरिका का जो एशिया में पॉलिसी है इसके बारे में बात हो रही है। The US United States must push for, push for means होता है जो लगातार डिमांड करना, a rules based international order despite Afghan debacle. Debacle means होता है जो कोई भी चीज बिल्कुल पूर्णतः विफल हो गया हो, असफल हो गया हो। तो ये कह रहा है जो अफ, अफगान असफलता के बावजूद भी जो यूनाइटेड स्टेट को रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर के लिए डिमांड करते रहना चाहिए ना। ये रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर होता क्या है फ्रेंड? ये एक शेयर्ड जितने भी कंट्रीज हैं वर्ल्ड में, ऑलमोस्ट जितने भी बड़े बड़े कंट्रीज हैं उनका एग्रीमेंट होता है, जो एक किसी एक मुद्दे पर सबका सहमति होता है, जो हर चीज रूल के बेस्ड पे ही चलेगा एट इंटरनेशनल लेवल। तो इसी को हम कहते हैं rule based international order. Friends मैं आपको ये बताना चाहूँगा जो आप इस चैनल को सपोर्ट करें, बहुत सारे लोग देख रहे हैं and that is very good. ये ये चैनल बहुत ही फास्टली ग्रो हो रहा है। बट फ्रेंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, जो ये आपका अपना चैनल है, ये एक आपका अपना यूट्यूब फैमिली है, आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक लाइक से ये वीडियो और कई सारे जो ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स हैं या कोई ऐसा एस्पिरेंट एस्पिरेंट है जो सीखना चाहते हैं उस तक पहुंच जाएगा। तो friend again I am requesting कि आप जरूर उसको लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। Let's start. President Joe Biden, ये यूएस का प्रेसिडेंट है, has found himself in the uncomfortable position. आप जानते हैं अनकंफर्टेबल पोजीशन मतलब क्या होता है, जो बिल्कुल you know असहज स्थिति में, of facing not only the expected criticism from Republicans. अब ये रिपब्लिकन्स कौन है? अमेरिका में दो पार्टी होती है, रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेटिक। तो ये जो बाइडन है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से है। तो ये कह रहा है यहाँ जो जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है अपने आप को असहज स्थिति में पाया है। और क्यों? ऑफ फेसिंग नॉट ओनली, सिर्फ वो रिपब्लिकन या अपने अपोजिट पार्टी से जो एक्सपेक्टेड क्रिटिसिज्म था इसके लिए ही नहीं, for his country's hasty botched exit from Afghanistan. अब ये जो अमेरिका का हिज कंट्री मतलब ये हिज आ रहा है प्रेसिडेंट के लिए, और कंट्री मतलब उसका कंट्री यूएस है, तो उस यूएस का जो डिसीजन हेस्टी, हेस्टी मीन्स जल्दीबाजी से किया गया, और बोच्ड, बोच्ड मतलब होता है जो लापर, लापरवाही से, प्लान्ड, कोई ऐसा प्लानिंग जो बिल्कुल लापरवाही से किया गया, गया हो। तो कह रहा है जो hasty botched exit from Afghanistan, जो ये, अ, यूएस का जो वहाँ से हटना, इसके लिए वो अपने अपोजिट पार्टी जो है रिपब्लिकन से क्रिटिसिज्म, एक्सपेक्टेड क्रिटिसिज्म उनको मिला है। बट ऑल्सो और brickbats from within the Democratic Party. अब ब्रिक बैट मीन्स क्या होता है, जो कमेंट होता है, हालाँकि उसको अपोजिट से ही नहीं बल्कि उनके अपने डेमोक्रेटिक पार्टी से भी उनको <clears throat> अब ब्रिक बैट मीन्स पीछे से कमेंट करना, यू नो, उसको कहते हैं brickbat. And, and among the broader American public. अब नो सी प्रेसिडेंट जो, जो बाइडन जो है अपने आप को अनकंफर्टेबल पोजीशन में अभी पाया है, क्योंकि इनको एक तो, अ, रिपब्लिकन से मिल रहा है क्रिटिसिज्म, ब्रिक बैट मिल रहा है उसके अपने, अ, डेमोक्रेटिक पार्टी से, और वहाँ के जो अमेरिकन पब्लिक हैं उनका भी परसेप्शन उसके बारे में बहुत बढ़िया नहीं गया है। क्यों? क्योंकि उसका हेस्टी और बोस्ट एग्जिट फ्रॉम अफगानिस्तान, इसके लिए the killing of at least means लगभग 13 यूएस ट्रूप्स, ट्रूप्स मीन्स जानते हैं सैनिक, and dozens of Afghan civilians in the bomb blast last week underscored. Underscored means क्या होता है दोस्तों, बल देना, अंडरस्कोर। द अपरेंट मीन्स जो दिखाई देता हो, lack of planning behind the withdrawal. अब यहाँ तक पहले देख लीजिए फ्रेंड, ये कह रहा है जो अभी हाल फिलहाल में पिछले सप्ताह जो लास्ट वीक जो यहाँ बॉम्ब अटैक हुआ था जिसमें 13 यूएस ट्रूप्स और दर्जनों अफगान सिविलियंस मारे गए थे, वो इस बात पे बल दे रहा है कि ये लैक ऑफ प्लानिंग बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है बिहाइंड द विदड्रॉल, वहाँ से हटने के लिए जो प्लानिंग किया गया था वो बिल्कुल लैक ऑफ प्लानिंग था। डिस्पाइट, उसके बावजूद भी हटा, prior knowledge of its approaching deadline. अब फ्रेंड आपको पता होगा जो अमेरिका का जो वहाँ से हटने का डेडलाइन है थर्टी फर्स्ट अगस्त तक, तो उनको पता था जो इनका डेडलाइन बिल्कुल नज़दीक आ रहा है, फिर भी वहाँ उसका जो ये लैक ऑफ प्लानिंग है वो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा था।
द केओटिक, केओटिक मतलब होता है बिल्कुल यू नो भागा दौड़ी और बिल्कुल हलचल टाइप और, अ, भगदड़ आपको आप कह सकते हैं, right. Violent scene at Kabul airport, undergird, undergird means क्या होता है फ्रेंड, कोई चीज किसी दूसरे चीज के द्वारा सपोर्ट किया जाता हो। तो ये जो केओटिक और वायलेंट सीन जो अभी का, काबुल एयरपोर्ट पे आप देख रहे हैं, आप न्यूज में देखते होंगे फ्रेंड, वहाँ कोई प्लेन से गिर रहा है, किसी को यू नो टेररिस्ट गोली मार रहा है, कोई पानी के बगैर मर रहा है, कोई बम ब्लास्ट में मर रहा है। तो ये बिल्कुल यू नो भगदड़ और बिल्कुल भयावह सीन है अभी एयर, काबुल एयरपोर्ट पे। Undergird by the deep irony means विडंबना, आयरनी मीन्स क्या होता है फ्रेंड, विडंबना of the Taliban's unchallenged take over of Kabul. No see friend, ये जो यहाँ काबुल एयरपोर्ट का सीन है, अंडरगर्ड बाय किसके द्वारा हुआ है और किसके द्वारा ये हो रहा है, और जो डीप आयरनी, जो वहाँ जो विडंबना है, जो तालिबान अनचैलेंज, उसको चैलेंज करने वाला कोई नहीं है, अनचैलेंज टेक ओवर जो उन्होंने काबुल पे टेक ओवर कर लिया है, टागु-, टाबुल, काबुल पर यू नो अतिक्रमण कर लिया है या अधिकार जमा लिया है, एंड अदर्स अफगान टेरिटरीज, और अफगानिस्तान के अलग-अलग टेरिटरीज पे भी तालिबान का कब्जा हो चुका है। हैव ऑल्सो नो डाउट, बिना शंका के, स्टंग यूएस पॉलिसी मेकर। अब स्टंग, स्टंग ये क्या है, स्टिंग फ्रेंड, जब कोई यू नो जहरीला चीज डंक मारता है तो उसको कहते हैं स्टिंग। तो ये सब जो वहाँ घटना हो रही है, ये यूएस पॉलिसी मेकर को ऐसा लगा मानो यू नो उसको डंक मार दिया हो, specially over comparison to Saigon in 1975। Friend ये क्या है, अब साइगन क्या है, मैं आपको यहाँ एक हिस्टोरिकल फैक्ट्स बता दूं। यदि आप हिस्ट्री पढ़े होंगे तो वहाँ अमेरिका और वियतनाम के बारे में आप जरूर पढ़े होंगे। अमेरिका और वियतनाम उन 1975 में वहाँ बिल्कुल बुरी तरह अमेरिका को वहाँ से विदड्रॉ करना पड़ा था। तो ये कह रहे हैं यदि साइगन को अब उससे कंपेयर करें अफगानिस्तान से, तो ये अफगानिस्तान वाला, वाला जो मुद्दा है वो ज़्यादा खतरनाक है, ऐसा मानो जैसे डंक मार दिया हो। How can mister Biden now hope, अब ये मिस्टर बाइडन कैसे होप कर सकता है to sell the big picture of Washington engagement in South Asia. Friend जैसे कि आपको पता है जो अमेरिका पूरे वर्ल्ड पे उनका अपना यू नो हर जगह उसका एंगेजमेंट होता है, तो ये यहाँ कह रहा है जो ये सब जो अफगानिस्तान में जो डिबैकल हुआ है, फेल्योर है, यू नो विथड्रॉल हेस्टी और क्रिटिसिज्म उनको मिल रहा है, ऐसी स्थिति में जो ये बाइडन जो प्रेसिडेंट है वो कैसे एक बड़ा पिक्चर जो ये दिखा, जो वास-, वाशिंगटन, जो वाशिंगटन मीन्स यूएस की जो कैपिटल है, वहाँ जो उसका जो इंगेजमेंट है साउथ एशिया में वो कैसे दिखाएगा to his domestic political constituent in a way that limits the reputational damage to White House. अब ये व्हाइट हाउस क्या है, ये प्रेसिडेंट का आवास है या ऑफिस जो भी कह लें। तो ये जितनी जो वहाँ उसकी बेइज्जती ही हम कह लें, जो रेप्यूटेशनल डैमेज हुआ है, ऐसी स्थिति को वो कैसे you know जो साउथ एशिया का जो साउथ एशिया में जो वाशिंगटन का जो बिग पिक्चर जो इंगेजमेंट है वो कैसे दिखाएगा अपने डोमेस्टिक पॉलिटिकल कंस्टिट्यूंसी में। फ्रेंड, यहाँ मैं अगेन आपको बताना चाहता हूँ, जो आप इस चैनल को ज़रूर आगे बढ़ाएं, ज़रूर लाइक करें। आपके एक लाइक से ये वीडियो कई लोगों तक पहुँचता है, आपको पता होगा। और दूसरी बात, इस चैनल के कमेंट सेक्शन में पिंड किया गया है जितने भी इंपॉर्टेंट मोर देन 15 और लगभग 20 वर्ड हैं, मैंने आप, वहाँ आपको डाल दिया है, आप जरूर जाएं उसको चेकआउट करें। Thank you. अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। The first step will be, अब ऐसे कंडीशन में at long last, at long last means होता है जो चलो अंत में, द फर्स्ट स्टेप ऐसे स्थिति में जो पहला स्टेप क्या होना चाहिए, विल बी क्या होगा, to shift the American policy paradigm on Afghanistan from a boilerplate approach towards institution building. अब यहाँ तक हम लोग पहले देख लेते हैं। ऐसे स्थिति में जो पहला कदम क्या होगा अमेरिका का, कि जो अमेरिका का जो ये बॉयलर प्लेट अप्रोच क्या होता है, जो बार बार वही एक ही तरह का जो अप्रोच होता है, ये अमेरिका का जो अफगानिस्तान में बॉयलर प्लेट अप्रोच है टुवर्ड्स इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग, वहाँ ये बार बार वो कहते हैं जो वहाँ मैं डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी लाऊंगा, ये लाऊंगा, तो ये एक तरह से एक ही तरह का रटा रटाया अप्रोच है। उसके बदले to recognising the political complexities of governing a society where tribal and ethnic loyalties supersede western norms of rational decision making by government. अब फ्रेंड यहाँ देखिए, इनको ये जो इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग के अलावा उनको क्या करना चाहिए, to recognise the political complexity. वहाँ जो बहुत ही ज़्यादा यू नो यदि आप अफगानिस्तान का जो राजनीतिक हिस्ट्री आप पढ़ेंगे तो वहाँ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज़ है, बहुत ज़्यादा यू नो प्रॉब्लम्स हम कह लें, तो उनको इस इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग के अपेक्षा उनको ये करना चाहिए कि वहाँ का जो कॉम्प्लेक्स, जो पॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज़ है, जो सोसाइटी को गवर्न करता है, जहाँ ट्राइबल्स और एथनिक लॉयल्टी, जो जो वहाँ के जो ट्राइबल ग्रुप हैं या फिर जो भी एथनिक लॉयल्टीज है, अब western norms of rational decision making by government, जो उसका जो गवर्नमेंट था, जो अफगान गवर्नमेंट था, जो अशरफ गनी जो उनके यू नो प्रेसिडेंट थे, उनको सुपरसीड कर गया ये, क्योंकि जो अशरफ गनी के बारे में ये कहा जाता था तो ये अमेरिका का कठपुतली है, उसी के इशारे पे चलता है। तो ये जो इस तरह के जो western norms of rational decision making by government, ये जो चीज़ था वो सुपरसीड कर गया है।
इन पार्ट, अंशतः, इन पार्ट मीन्स कुछ हम देखते हैं, दिस मीन्स इसका मतलब ये हुआ नॉट डिमोनिशिंग और कटिंग टाइज विद तालिबान। अब फ्रेंड ये जो तालिबान मिलिशिया होता है, तालिबान क्या होता है, मिलिशिया, इसका मतलब क्या होता है, जो सिविल मिलिट्री, अब कोई वहाँ कोई सैनिक नहीं होगा, वहाँ के सिविल ही, वहाँ के लोग ही एक तरह से मिलिट्री का, यू नो, मिलिट्री की तरह बर्ताव करते हैं। तो कहीं ना कहीं इस तालिबान का वहाँ के जो एथनिक और ट्राइबल है उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। इसका मतलब ये हुआ, this means not diminishing, diminishing means किसी के रेप्यूटेशन को न-, कम ना करना, इसी तरह से, और कटिंग टाइज विद तालिबान। अब इसका मतलब ये हुआ जो अभी फिलहाल जो तालिबान से कोई संबंध नहीं तोड़ना चाहिए, उसके रेप्यूटेशन या वैल्यू को अभी नहीं गिराना चाहिए, before they have had an opportunity to settle into power, जब तक कि उनको एक मौका पावर मतलब टू सेटल इनटू पावर, जो पावर मतलब एक तरह से वो वहाँ सरकार न बना ले, तब तक उसके साथ जो टाई है उसको नहीं तोड़ना चाहिए, संबंध नहीं तोड़ना चाहिए। And announce intention for governing Afghanistan, जब तक तालिबान ये अनाउंस ना कर दे कि अफगानिस्तान को गवर्न करने के लिए उसका इंटेंशन क्या है। There must also be recognition of the role that, अब उसके साथ साथ एक तो ये पहला पार्ट हुआ, दूसरा पार्ट ये कह रहा है जो there must be a recognition of the role of that the third parties are going to play. अब फ्रेंड ये जो अफगानिस्तान है इसकी यहाँ यू नो ये पाकिस्तान हो गया, ये चाइना का भी रोल है, यहाँ से कुछ इंडिया का भी रोल है। तो ये कह रहा है जो ये तो एक तो आप तालिबान के साथ कैसे डील करेंगे ये यहाँ दिया हुआ है, दूसरा ये कह रहा है जो ये थर्ड पार्टीज का जो रोल है उसको भी रिकॉग्नाइज करने की जरूरत है जो कि वहाँ प्ले कर रहा है, फॉर बेटर और वर्स। कई लोग यू नो जिस जो थर्ड पार्टी है वो अच्छे के लिए है, कई लोग जो कई थर्ड पार्टी है वो बुरे के लिए है, लेकिन उसके रोल को भी वहाँ पहचान और रिकॉग्निशन मिलना चाहिए। That must include everything from Pakistani ISI shadowy, shadowy, shadow, shadowy dealings through proxies such as Haqqani networks, China's relentless push for access to economic project and India's civilizational and soft power links. Friend यही थर्ड पार्टी की बात हो रही है। यहाँ ये कह रहा है जो ये पाकिस्तान का जो आईएसआई है, वहाँ के जो इंटेलिजेंस इंस्टीट्यूशन है ये, वो हक्कानी ग्रुप, हक्कानी नेटवर्क एक टेररिस्ट है जो तालिबान के साथ उसका संबंध है, उसके थ्रू प्रॉक्सी मतलब जो हक्कानी ग्रुप के माध्यम से आईएसआई का तालिबान में क्या रोल है, मतलब शैडो आप जानते हैं, शैडवी मीन्स होता है जो कुछ ऐसा चीज़ जो स्पष्ट ना हो तो उसका क्या डीलिंग है, इसको भी पहचानना चाहिए, आईएसआई का क्या डीलिंग है। दूसरा क्या है, जो Chinese, China's relentless push means वो हमेशा लगातार कोशिश कर रहा है वो अपने इकोनॉमिक प्रोजेक्ट को वहाँ से करें, और जो इंडिया का जो सिविलाइजेशनल और सॉफ्ट पावर लिंक है इसको भी पहचान करने की जरूरत है तालिबान के अलावा। फ्रेंड अगेन आई रिक्वेस्ट कि आप you know you all are our family, ये यूट्यूब एक फैमिली है जिसके आप मेंबर्स हैं। जितने भी नए सदस्य हैं, नए लोग देखते हैं, आप चैनल को ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये बहुत ही अच्छा एक तरीका है, इस माध्यम से आप you know नए नए वर्ड सीखते हैं, रीडिंग स्किल बढ़ाते हैं, vocabulary power, idioms, phrases, grammars rule plus pronunciation और रीडिंग स्किल आपका बढ़ता है। तो फ्रेंड मैं अगेन आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। ये आपका अपना यूट्यूब चैनल है फ्रेंड। चलिए हम लोग आगे फिर देखते हैं। इन द बिग पिक्चर, ये एक बड़े पर्सपेक्टिव में और एक you know एक बड़े पिक्चर में देखें तो there is an unsettling question. Unsettling means ऐसा प्रॉब्लम्स और ऐसा क्वेश्चन जिसका यू नो सॉल्यूशन ना हो, फॉर वॉशिंगटन टू आंसर। ये जो अमेरिका के लिए बड़ी मुश्किल है आंसर देना on whether in persisting with the Trump era promise to pull US troops out of Afghanistan, Mister Biden will be able to reassure Asian allies and partners that the US will not also play a diminishing strategic role in the broader Asia region. Now see friend, it's a big sentences, but हम उसको तोड़ तोड़ के देखते हैं जो क्या है। ये कह रहा है जो ये वाशिंगटन के लिए एक अनसेटलिंग क्वेश्चन है, मतलब you know उलझन से भरा हुआ क्वेश्चन है जिसका कोई सॉल्यूशन नहीं है कि वेदर इन परसिस्टिंग विद जो ट्रंप आप लोग जानते हैं जो अभी बाइडन से पहले वहाँ डोनाल्ड ट्रंप थे, उसी के इरा में प्रॉमिस किया गया था जो यूएस ट्रूप्स अफगानिस्तान से कंप्लीटली वहाँ से विदड्रॉ किया जाएगा। तो ये कह रहा है जो वेदर ये जो बाइडन है ट्रंप एरा के इस प्रॉमिस को कंटिन्यू करे, परसिस्टिंग विथ कंटिन्यू करे, तब Mister Biden will be able to reassure Asian allies and partners. क्या मीन्स मिस्टर बाइडन ये जो उसका एशिया जो कॉन्टिनेंट में जितने भी एलाइज हैं उनके यू नो पार्टनर हैं और एलाइज हैं उनको ये रीअश्योर मतलब सहमति बना पाएंगे या उनको रीअश्योर कर पाएंगे कि US will not play a diminished strategic role. Diminished मतलब होता है जो ऐसा चीज जो आपके महत्व को घटा दे। तो ये कह रहा है जो ब्रॉडर एशिया रीजन, जो एशिया रीजन में वो ऐसा फिर से यू नो स्ट्रेटेजिक रोल जो, जो जिससे उसका महत्व उस ग्रुप का या उसके एलाइज और पार्टनर या अमेरिका का महत्व घट जाए, वो ऐसा रोल प्ले करेंगे। To an extent US vice president Kamala Harris. आपको पता होगा जो यूएस का वाइस प्रेसिडेंट कौन है, जो इंडियन ओरिजिन की कमला हैरिस है वो है। कुछ हद तक, टू एन एक्सटेंट मीन्स क्या होता है, कुछ हद तक US president Kamala Harris Singapore and Vietnam trip, ये फिर से अपोस्ट्रोफी एस है, तो ये कह रहा है जो कुछ हद तक जो कमला हैरिस का जो अभी हाल फिलहाल में कुछ दिन पहले, एक सप्ताह पहले या दो तीन दिन पहले वो सिंगापुर और वियतनाम ट्रिप पे गई थी, वॉज एम्ड एट, इस लक्ष्य से गई थी कि at assuaging such concerns and shoring up, ये जो जितने भी उसके एशियन एलाइज और एशियन पार्टनर्स में ये जो यू नो कंसर्न है कि अमेरिका का रोल घट रहा है एशिया में, इस चीज़ को प्रतिकूल स्थिति को शांत करना, असॉज मीन्स होता है उसको शांत करना, कोई चीज़ को शांत करने के एम से वो वहां गई थी। And shoring up, shoring up means क्या होता है, जैसे कोई चीज़ गिर गया हो, मतलब कोई चीज़ का महत्व घट गया हो और इसको फिर से आप सपोर्ट कर रहे हैं, उसको फिर ऊपर उठा रहे हैं। Shoring up enthusiasm for the rule based international order that has taken a beating. Taken a beat मतलब टेक अ बीट मतलब होता है फ्रेंड जो बिल्कुल यू नो पिट जाना, मतलब बिल्कुल विफल हो जाना। तो ये कह रहा है जो अमेरिका का जो ये रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर है, जो यू नो जो जो अफगानिस्तान में फेलियर हुआ है, उस चीज़ को फिर से उस इंथुसियाज्म को रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर के के इंथुसियाज्म को फिर से ऊपर उठाने के लिए वहां गई है, जो कि बिल्कुल बुरी तरह फेल हो गया था। Yet unless Washington follow follows up such summits meeting with ground level engagement, for example through the Quad. Quad क्या है फ्रेंड? ये चार कंट्री अमेरिका, यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया। यदि आप देखेंगे तो ये लगभग कुछ इस तरह से इसका मैप बनता है। यहाँ यूएस हम मान लेते हैं, यहाँ इंडिया मान लेते हैं, यहाँ यू नो ऑस्ट्रेलिया और ये जापान हो गया, तो इसको क्वाड कहते हैं। ये कह रहा है जो इसके अलावा जब तक unless Washington follows up such meet summit meetings with ground level engagement, उनको बिल्कुल ग्राउंड लेवल एंगेजमेंट, बिल्कुल यू नो सतही स्तर से उसको उठना चाहिए और मीटिंग करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए थ्रू द क्वाड, ये जो अब जो इसका मीटिंग होने वाला है सितंबर में, और deeper bilateral initiative with friendly democracies, और इसके अलावा जो जितने भी लोकतांत्रिक देश हैं, फ्रेंडली लोकतांत्रिक देश हैं, उसके साथ ये जो गहरी बायलैटरल द्विपक्षीय शुरुआत होनी चाहिए, इंक्लूडिंग इंडिया, इंडिया को इंक्लूड करके। Asian powers will be hard pressed to assume, ये जो जब तक ये कह रहे हैं अनलेस जब तक जो यूएस बिल्कुल बायलेटरल या फिर यू नो कोई डीप लेवल पे सबमिट ना करे, एशियन पावर्स जो एशियन कंट्रीज है विल बी हार्ड प्रेस्ड, मतलब वेरी डिफिकल्ट होता है to assume anything other than Washington's indifference towards their interest. तब तक उनको ये नहीं लगेगा जो अब अमेरिका सिर्फ अपने अपने भलाई के लिए ही काम करते हैं, जब तक ये सब अब ना करे, क्योंकि ये एक्सपोज हो गए हैं अमेरिका वहाँ, राइट। तो इसलिए उनको फिर से एशियन पावर या फ्रेंडली डेमोक्रेसी के साथ डीप इंगेजमेंट बनाने की जरूरत है। अदरवाइज एशियन पावर्स को ये लगेगा जो ये सिर्फ अपने इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं और जहाँ फेल, फेल हो जाते हैं फिर वो भाग जाते हैं, इनको ऐसा लगेगा। The danger for the West of considerable blow back. The danger for the West, West मतलब यहाँ पश्चिमी देश की बात हो रही है, खास करके अमेरिका और उसके जितने एलाइज हैं उसके बारे में। तो ये जो of considerable blow back, blow back means ऐसा सिचुएशन और पॉलिटिकल सिचुएशन जो बिल्कुल बद से बदतर हो गया हो, that could emerge thus are at least two folds. ये जो वेस्ट का जो अभी फेल्योर हुआ है, ये, ये यहाँ ये कह रहे हैं फ्रेंड, जो ये दो चीज में अब इमर्ज हो सकता है। यहाँ से जो दो चीज हो सकती हैं, पहला फर्स्ट ये होगा जो Afghanistan cyclical transition from western occupied territory to abandoned nation and ultimately a breeding ground for global terror outfits is well documented. Now see, ये कह रहा है जो अब जो ये जो danger for the West of considerable blowback, ये जो वेस्ट के लिए जो खतरा जो है अब यहाँ से ये होगा जो, और ये दो फोल्ड में हो सकता है, दो तरीके से। पहला तो ये कह रहा है जो अफगानिस्तान का साइक्लिकल ट्रांजिशन, फ्रेंड आपको पता होगा यदि अफगानिस्तान का आप हिस्ट्री देखेंगे तो पहले यहाँ क्या है, आ, रशिया ने अपना प्रभाव डाला था, फिर यू नो उसके बाद रशिया वहाँ से भाग गया, फिर वहाँ तालिबान आया और फिर अलग-अलग यू नो टेररिस्ट ग्रुप्स आए, फिर अमेरिका आया, फिर अमेरिका भी भाग रहा है। तो ये कह रहा है जो ये साइक्लिकल ट्रांजिशन मतलब एक साइक्लिकल एक पीरियड के दौरान एक पीरियड पे वहाँ क्या होता है, ट्रांजिशन होता है वेस्टर्न ऑक्यूपाइड टेरिटरी से to abandoned nation. Abandon, abandoned nation मतलब ऐसा नेशन, ऐसा राष्ट्र और ऐसा देश जहाँ कोई रूल ना हो, राइट। वो कहते हैं ना बिल्कुल आ, मतलब छोड़ा गया, जिसका कोई माँ बाप नहीं होता है, इसी को हम अबंडन नेशन कह सकते हैं। And ultimately a breeding ground, breeding ground मतलब होता है फ्रेंड ऐसा जगह और ऐसा स्थान और ऐसा इन्वायरमेंट जहाँ ग्लोबल टेरर आउटफिट मीन्स अंतर्राष्ट्रीय, और ग्लोबल मतलब हम कह सकते हैं जो एट वर्ल्ड लेवल पे जो अटैक करने वाला टेरर आउटफिट है, उसके लिए अफगानिस्तान उसके लिए टेरर ब्रीडिंग ग्राउंड हो सकता है। एंड सेकेंड, और दूसरा क्या होगा, China will be only too glad to step into the breach. ये ब्रीच मतलब फेल्योर हुआ, ये जो वेस्टर्न कंट्रीज का जो यहाँ फेल्योर है, तो चाइना सिर्फ और सिर्फ वही खुश होगा should any new aspects be seeded in the pecking order of regional hegemony in Asia. इसका मतलब ये हुआ फ्रेंड, जो पेकिंग ऑर्डर मतलब ये कह रहा है, जो एक ऐसा ऑर्डर आप देखते होंगे कोई समाज में कोई एनिमल में क्या होता है, जो मान लीजिए ये हेड है और इसके बाद आपको ऑटोमेटिक पता चलेगा जो ये इसके बाद ये दूसरा वाला हेड अपने आप होता है। तो ये कह रहा है जो ये जो घटनाएं हो रही है, should any new aspects be seeded, क्या इसको ऐसे दृश्य में देखना चाहिए कि इस जो regional hegemony in India, hegemony hegemony मतलब होता है दादागिरी, कि कोई एशिया में जो रीजनल हेजिमनी, जो रीजनल दादागिरी है, उसमें वो चाइना का रोल होगा कि नहीं होगा। इस तरह से आज हम लोगों ने आज का एडिटोरियल देखा। Friends, it's a very good editorial. बहुत सारे आपको नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे, न्यू न्यू आइडियाज मिलेंगे, नए नए वर्ड्स मिलेंगे। फ्रेंड, अगेन आई रिक्वेस्ट कि इस चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और वॉच कंप्लीट वीडियो को करें और आप कमेंट सेक्शन में जाएं, वहाँ इंपॉर्टेंट वर्ड है, वहाँ से आप ज़रूर उसको देखें। फिर हम लोग कल मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, थैंक यू।